हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है हमारे चैनल Bsc education lectures में। तो यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे हैं B S C second year math first paper unit second chapter five. ठीक है, PrasamanyUpsamooh अपने चैप्टर फाइव में। तो आप लोग सबसे पहले PrasamanyUpsamooh की डेफिनेशन पूछी जाए तो यहाँ पे हम सबसे पहले डेफिनेशन सॉल्व करेंगे, फिर इसके बाद अपन इसके आधार पे क्वेश्चन सॉल्व होगा जो कि अपन की एक थ्योरम होगी। ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर अमूर्त बीजगणित में थ्योरम होती है, तो PrasamanyUpsamooh की डेफिनेशन देखते हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहेगा एंड वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो पसंद आए तो please like share and comment ज़रूर करिएगा। ठीक है, तो माना यानी कि एक जो जी समूह हो उसका एच उपसमूह है, जो PrasamanyUpsamooh होगा वो किस प्रकार होगा ये देखना, क्योंकि अपन को ये तो पता है कि उपसमूह को एच से प्रदर्शित करते हैं, तो जो जी होगा वो एक समूह होगा और एच उसका PrasamanyUpsamooh होगा यदि एक्स क्या हो, जी का अवयव हो और एच हो अपन के उपसमूह का अवयव यानी कैपिटल एच का, तब अपन कैपिटल एच को PrasamanyUpsamooh कहेंगे। यानी X belongs to G and small h belongs to capital H, तब अपन इसको लिख सकते हैं X H X inverse belongs to H. ठीक है, तो PrasamanyUpsamooh अपन मतलब किसको कहेंगे। अब देखो ये जो होता है अपन का X H X inverse belongs to capital H, ये होती है अपन की PrasamanyUpsamooh का फॉर्मूला, यानी कि PrasamanyUpsamooh अपन इसको कहेंगे। अब जो आगे अपन प्रमेय सॉल्व करेंगे यानी कि थ्योरम, वो अपन की इंपॉर्टेंट थ्योरम रहेगी, तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिए। ठीक है, चलते हैं अपन थ्योरम पर। तो ये अपन की थ्योरम इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो क्वेश्चन फर्स्ट है अपना, मतलब चैप्टर फाइव का, दर्शाइए कि किसी समूह के दो प्रासामान्य उपसमूह का सर्वनिष्ठ प्रासामान्य उपसमूह होता है। अब देखो अपन को ये तो पता चलेगा कि PrasamanyUpsamooh क्या होता है। PrasamanyUpsamooh ये होता है कि जो x हो वो g का अवयव हो यानी समूह का अवयव हो, और जो स्मॉल h हो वो अपन के h यानी कि कैपिटल H का अवयव हो, तब अपन लिख सकते हैं X H X inverse belongs to capital H। जो कैपिटल H होता है उसको PrasamanyUpsamooh कहते हैं। तो यहाँ पे अपन को यही बताना है, यानी कि किसी समूह के दो, यानी एक समूह है जी, उसके दो प्रासामान्य उपसमूह पर माने कि कैपिटल एच वन और कैपिटल एच टू। ठीक है, तो आप लोग bsc 2nd year के और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइए, क्रम से क्वेश्चन सॉल्व करवाए गए हैं यूनिट बाय यूनिट। अब देखो सबसे पहले इसमें एक समूह की आवश्यकता होगी, तो अपन मानते हैं माना जी एक समूह है, ठीक है, और एच वन एच टू क्या है, इसके दो प्रासामान्य उपसमूह है, एच वन व एच टू दो प्रासामान्य उपसमूह है। अब अपन को ये बताना है कि जो प्रासामान्य उपसमूह होते हैं उनका सर्वनिष्ठ भी एक प्रासामान्य उपसमूह होता है।
यानी इसका अर्थ क्या है, अपन को क्या सिद्ध करना है, यानी कि अपन लिख सकते हैं यहाँ पे तब हम सिद्ध करेंगे इनका सर्वनिष्ठ, यानी एच वन सर्वनिष्ठ एच टू। ये क्या है अपन का एक प्रासामान्य उपसमूह है। अर्थात क्या सिद्ध करना है अपन को, प्रासामान्य उपसमूह की डेफिनेशन क्या होती है, X H X inverse belongs to, जब ये प्रासामान्य उपसमूह में बिलोंग करेगा तो अपन के सर्वनिष्ठ में भी ये बिलोंग करेगा, ये अपन को सिद्ध करना है। ठीक है, तो ये आया समझ में कि अपन ने ये क्या लिख दिया। देखो बोला गया है कि किसी समूह के दो, तो अपन ने माना कि जी समूह है और एच वन एच टू दो उसके प्रासामान्य उपसमूह। अपन को सिद्ध क्या करना है, जो इनका सर्वनिष्ठ है वो अपन का एक प्रासामान्य उपसमूह। तो प्रासामान्य उपसमूह की परिभाषा से क्या लिख सकते हैं अपन, X H X inverse belongs to capital H, तो उसका सर्वनिष्ठ भी प्रासामान्य उपसमूह होता है, यानी X H X inverse H one सर्वनिष्ठ एच टू बिलोंग करना चाहिए, अपन को ये सिद्ध करना है। तो अपन प्रासामान्य उपसमूह की परिभाषा से लिखेंगे। ठीक है, तो पहले अपन एक एच वन के लिए लेते हैं, माना एच वन जी का प्रासामान्य रूप है। पहले अपन एच वन के लिए लेंगे फिर एच टू के लिए उपसमूह है। अतः अपन क्या लिख सकते हैं, जब प्रासामान्य समूह की परिभाषा क्या है, जो एक्स हो वो बिलोंग करे जी में, किस प्रकार बिलोंग करना चाहिए, ठीक है, और अपन की क्या था, एच भी बिलोंग करना चाहिए अपन के उपसमूह, यानी एक्स जो अवयव वो जी का और कैपिटल एच का स्मॉल एच अवयव होता है। अपन क्या ले सकते हैं एस टी कि X H X inverse belongs to capital H, इसको दे देते अपन इक्वेशन फर्स्ट। चूंकि अपन एच वन माना पहले प्रासामान्य उपसमूह, तो अपन इसमें प्रासामान्य उपसमूह H one for all small h belongs to capital H one, यहाँ पे एच वन के लिए कर रहे हैं तो एच वन। इसी प्रकार दूसरे प्रासामान्य उपसमूह के लिए परिभाषा लिखेंगे। इसी प्रकार एच टू के लिए, इसी प्रकार एच टू जी का प्रासामान्य उपसमूह है, तो अपन क्या लिख सकते हैं, X belongs to capital G and H belong करना चाहिए कैपिटल एच टू में। तो अपन आ, उसकी परिभाषा से कैसे लिख सकते हैं प्रासामान्य उपसमूह की, X H X inverse belongs to capital H two, इसको समीकरण दो दे दे देते हैं। अब समीकरण एक व दो से इन दोनों में से कॉमन क्या आएगा, यही आएगा एक्स एच एक्स इनवर्स। तो अपन सर्वनिष्ठ लिख सकते हैं समीकरण एक व दो से, लिख सकते हैं समीकरण एक व दो से।
यानी कि देखो एच वन सर्वनिष्ठ एच टू, दोनों में कॉमन क्या आ रहा है अपन का, एक्स एच एक्स इनवर्स लिख सकते हैं ऐसा, ठीक है। तो अपन को यही सिद्ध करना था। एक चीज और लिख सकते हैं, ये अपन फॉर ऑल सबके लिए यानी एक्स बिलोंग करना चाहिए कैपिटल जी में। देखो एच बिलोंग कर रहा है अपन का क्या में, एच कैपिटल एच वन में, तथा एंड लिख सकते हैं यहाँ पे एच बिलोंग कर रहा है एच टू में भी, यानी इसको भी अपन क्या लिख सकते हैं, एच जो होगा वो बिलोंग करेगा H one common H two में। इसी प्रकार इसको भी ऐसा ही लिखना है, ठीक है, जैसा अपन ने इसको लिखा वैसे इसको भी लिख लेते हैं। X H X inverse belong कर रहा है अपन के कैपिटल एच वन में and X H X inverse belong कर रहा है अपन के कैपिटल एच टू में, तो अपन लिख सकते हैं X H X inverse belongs to H one common H two में, ठीक है। तो अपन को यही सिद्ध करना था, अतः अपन लिख सकते हैं H one common H two G का एक प्रासामान्य उपसमूह है, प्रूव्ड that. ठीक है, अतः किसी समूह के दो प्रासामान्य उपसमूह को सर्वनिष्ठ प्रासामान्य उपसमूह होता है, प्रूव्ड that. क्योंकि ये जो प्रासामान्य उपसमूह की परिभाषा होती है कि नहीं, तो इसके अपन बिलोंग एच लिख सकते हैं, तो अपन एक प्रासामान्य उपसमूह होता है उसका सर्वनिष्ठ। तो वीडियो पसंद है तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करिएगा। अगली वीडियो में हम आप लोग के लिए विभाग समूह भी बता देंगे कि विभाग समूह विभाग समूह की डेफिनेशन या उसकी कंडीशंस क्या होती हैं। अभी प्रासामान्य उपसमूह के और भी क्वेश्चन है जो कि थ्योरम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आ, आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहेगा और आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर जरूर वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के हिसाब से ही हम क्वेश्चन सॉल्व करा रहे हैं, जो इम्पोर्टेंट है वो ही।